हेलो एवरीवन, आज हम इस वीडियो में कंपैरिजन करेंगे Micromax in note to में और Vivo Y21 में। देखते हैं कि बेस्ट फ़ोन कौन सा है। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं डिस्प्ले से। माइक्रोमैक्स में है six point forty three inch की रेजुलेशन एक हज़ार अस्सी मल्टीपल चौबीस सौ pixel, screen super AMOLED display. Vivo की है डिस्प्ले सिक्स पॉइंट फाइव इंच की, रेजुलेशन है सात सौ बीस मल्टीपल सोलह सौ pixel, screen I P S L C D display. Display quality में माइक्रोमैक्स बेस्ट है। बात करते हैं प्रोसेसर की। माइक्रोमैक्स का है मीडियाटेक का जी नाइन्टी फाइव का C P U two point zero पाँच का हार्ड ऑक्टा कोर का, ट्वेल्व नैनोमीटर्स का फिनफेट। वीवो का है मीडियाटेक का पी थर्टी फाइव का C P U two point three का हार्ड ऑक्टा कोर का, ट्वेल्व नैनोमीटर्स का फिनफेट। और प्रोसेसर क्वालिटी में माइक्रोमैक्स बेस्ट है और इसमें आप अच्छे से गेमिंग भी कर सकते हो। बात करते हैं बैक कैमरा की। माइक्रोमैक्स का है क्वाड में, मेन कैमरा है फोर्टी एट का, फिर पाँच का, फिर टू का, फिर टू का। और वीवो का है डुअल, मेन कैमरा है तेरह का, फिर टू का। बात करते हैं फ्रंट कैमरा की। माइक्रोमैक्स का है सोलह का, वीवो का है एट का। बात की जाए बैटरी लाइफ की, दोनों में सेम है, पाँच हज़ार एम एच की मिल जाती है और दोनों की बैटरी नॉनेबल है, आप दोनों की बैटरी को निकाल नहीं सकते। बात करते हैं चार्जर की। माइक्रोमैक्स में है तीस वाट का, वीवो में है एटीन वाट का। दोनों में टाइप्स का सपोर्ट है। दोनों में आपको फिंगरप्रिंट सेंसर और फेस लॉक भी मिल जाता है। दोनों में आपको ट्रिपल सिम मिलती है। दोनों की है वारंटी एक साल की। कनेक्टिविटी है थ्री जी और फोर जी की। दोनों में फ्रंट में ग्लास है, बैक में प्लास्टिक है। और माइक्रोमैक्स में रैम है चार जी और छः जी बी की, वीवो में ही चार जी बी की और एक जी बी रैम एक्स्ट्रा मिलती है। माइक्रोमैक्स की मेमोरी है चौंसठ जी बी एक सौ अट्ठाईस जी बी की, वीवो में है चौंसठ जी बी की। और आपको दोनों में ही एंड्रॉयड इलेवन मिलता है अपने अपने यू आई के साथ। बात करते हैं प्राइस की। माइक्रोमैक्स का है स्टार्टिंग प्राइस और वीवो का भी सेम है दोनों का तेरह हज़ार चार सौ निन्यानवे रुपये। तो फिर आपको दोनों में से कौन सा फ़ोन पसंद आया कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना। अगर आपको दोनों में से कोई स्मार्टफोन लेना है तो आप माइक्रोमैक्स के साथ जा सकते हो, ये बेस्ट है, बाकी आपकी चॉइस है।